नमस्कार बच्चों, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हम लोग कक्षा दसवीं के विज्ञान के अंतर्गत नियंत्रण एवं समन्वय को पिछली कक्षा में थोड़ा पढ़ा था। उस नियंत्रण एवं समन्वय में हम लोग पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय कैसे हो, होते हैं उसको हम लोग पढ़ रहे थे। उसमें हम लोग गति आधारित और गति के बिना आधारित नियंत्रण एवं समन्वय को समझा था। तो बिना गति के कौन सा था, क्या आप नाम बता सकते हैं बच्चों? हाँ, सही बोला आप लोगों ने, नास्टिक मूवमेंट उसको कहते हैं। और एग्जाम्पल क्या था? छुई मुई का पौधा, माइमोसा पुडिका। और दूसरा था गति आधारित, यानी बाहरी वातावरण से पौधे कैसे जुड़ते हैं, गति पर आधारित। और इस तरह के मूवमेंट को कहते हैं ट्रॉपिक मूवमेंट। और ये चार प्रकार के थे, आप लोगों ने पढ़ा था। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। फोटोट्रॉपिज्म, जियोट्रॉपिज्म, कीमोट्रॉपिज्म और हाइड्रोट्रॉपिज्म। ये तो हो गया बाहरी वातावरण से जो पौधे समन्वय स्थापित करते हैं। अब पौधों में ये गति होती कैसी है, कैसे वो प्रकाश की ओर मुड़ते हैं, जमीन की ओर मुड़ते हैं, ये करने के लिए उन्हें बाध्य कौन करता है और ये कैसे पौधों में होता है। अब इसी को हम लोग यहाँ देखेंगे, जानते हैं वो क्या उनके अंदर मौजूद होता है, वो कौन से ऐसे रसायन हैं जो पौधों में गति करवाते हैं। पौधों की जैविक क्रियाओं के बीच समन्वय स्थापित करने वाले रासायनिक पदार्थ को पादप हार्मोन या फाइटो हार्मोन कहते हैं। यानी पौधों में ये जो गति समन्वय स्थापित कर रहे थे, एक रसायन होता है जिसे हम लोग पादप हार्मोन कहते हैं। ये पौधे के विभिन्न अंगों में बहुत लघु मात्रा में पहुंचकर वृद्धि एवं अनेक उपापचयी क्रियाओं, मेटाबॉलिक प्रोसेस को नियंत्रित एवं प्रभावित करते हैं। इनके संश्लेषण का स्थान, बच्चों संश्लेषण मतलब निर्माण, बनना, इनके क्रिया क्षेत्र से दूर होता है एवं ये विसरण द्वारा क्रिया क्षेत्र तक पहुंचते हैं। रासायनिक संगठन तथा क्रियाविधि के आधार पर हार्मोन्स को इस प्रकार पांच प्रमुख वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला क्या है? ऑक्सिन। दूसरा क्या है? जिबेरेलिन्स। तीसरा साइटोकाइनिन, चौथा एब्सिसिक एसिड और पांचवा एथिलीन, या आप इथिलीन भी कहीं कहीं लिखा हुआ मिलेगा आपको, तो जैसे प्रोनाउंस कीजिए। बच्चों चलते हैं यहाँ हम लोग हार्मोन को थोड़ा समझते हैं। नया नाम है, आप लोग एंजाइम तो जैव प्रक्रम में पढ़ा, पौधों में भी एंजाइम स्रावित होते हैं और जंतुओं में भी स्रावित होते हैं। तो ये हार्मोन क्या है? हार्मोन ऐसा रासायनिक पदार्थ है जो नियंत्रण एवं समन्वय के लिए आवश्यक है पौधों एवं जंतु दोनों में। ये बहुत ही कम मात्रा में स्रावित होते हैं। साथ ही साथ क्या है, ये स्रावित कहीं और होते हैं और कार्य कहीं और करते हैं। मिसाइल की तरह आप समझ सकते हैं, मिसाइल आप लोगों ने देखा है ना, छोड़ा कहीं और से जाता है और ये मिसाइल अटैक कहीं और जाके करते हैं। तो सामान्य समझने के लिए आप मिसाइल से इसकी तुलना कह सकते हैं। इसका स्रवण नियंत्रित मात्रा में होता है, क्योंकि कम या ज़्यादा स्रावित होना ये नुकसानदायक भी हो सकते हैं। नहीं स्रावित होने पर आपको इससे जो जुड़े हुए कार्य हैं वो प्रभावित होंगे, और अगर ज़्यादा स्रावित होंगे तो उससे भी ये आ, वो कार्य प्रभावित होता है। तो निश्चित मात्रा में इसका स्रवण होना, स्रावित होना बहुत ज़रूरी है। तो एंजाइम है कि ज़्यादा तुल स्रावित होने में उतना फर्क नहीं है, लेकिन यहाँ हार्मोन्स का निश्चित मात्रा में स्रावित होना बहुत ज़रूरी है। और एंजाइम का क्या है, ये जहाँ स्रावित होते हैं एंजाइम वहीं कार्य करते हैं, पर हार्मोन का क्या है कि ये स्रावित कहीं और होते हैं और कार्य कहीं और होते हैं। तो आप लोगों ने क्या देखा कि पौधों में नियंत्रण और समन्वय के लिए पांच हार्मोन्स स्रावित होते हैं, जिसे कि पादप हार्मोन, फाइटो हार्मोन कहते हैं। कौन कौन सा है? Auxin, gibberellins, cytokinin, abscisic acid और इथिलीन। अब बच्चों चलते हैं, ये पांचों हार्मोन क्या क्या कार्य करते हैं, कैसे पौधों की गति को नियंत्रित करते हैं, हम लोग उसको एक एक करके देखते हैं। चलते हैं, पहले देखते हैं ऑक्सिन को। पौधे के स्तंभ शीर्ष में स्टेम टिप पर मुख्यतः संश्लेषित होने वाले ये कार्बनिक यौगिक कोशिका विभाजन एवं कोशिका के दीर्घन सेल इलोंगेशन में सहायता करते हैं। ऑक्सिन क्या काम करता है? ये स्टेम टिप पे होता है, यानी आप देख छोटे पौधे को जो बढ़ते हुए आप देखते हैं तो ग्रोथ नाइन्थ में भी आप लोगों ने पढ़ा है टिश्यू के अंतर्गत कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो ग्रोथ हार्मोन है, बढ़ने वाले सेल्स कहाँ रहते हैं? रूट टिप और शूट टिप पे रहते हैं।
तो ये सेल के डिवीजन में और साथ साथ सेल के इलोंगेशन में सहायता करते हैं। जब पौधों पर प्रकाश पड़ता है तो ऑक्सीन प्ररोह के छाया वाले भाग की ओर विसरित हो जाते हैं। कोशिका दीर्घन के द्वारा ये ऑक्सीजन तने की वृद्धि में सहायक होते हैं। यदि स्तंभ का शीर्ष काट दिया जाए तो पौधे की लंबाई में वृद्धि रुक जाती है और पार्श्व शाखाएं निकलने लगती है। ये प्रायः बीज रहित फलों के उत्पादन में सहायक होते हैं। बच्चों, ऑक्सीन क्या करता है कि ये लंबाई को बढ़ाने में मदद करता है। अभी हम लोगों ने देखा फोटोट्रॉपिज्म में कि पौधा अगर धूप में है तो सीधा है, लेकिन जैसे ही उसको छाया में रखते हैं और लाइट अगर इधर से आ रहा है तो क्या होता है, लाइट की ओर पौधे ये मुड़ जाते हैं। तो ये होता कैसे है? होता क्या है कि जैसे ही लाइट की ओर लाइट इधर से आ रहा है तो लाइट के पीछे वाला पार्ट है जो छाया में में है, अब ये बेंड कैसे करेगा लाइट की ओर? होता क्या है कि ऑक्सीन जो है वो इस साइड कंसंट्रेट हो जाता है और इधर की तुलना में इधर के सेल्स को तेज़ी से डिवाइड करता है। तो इधर वाला सेल तेज़ी से बढ़ रहा है और इधर का सेल नहीं तेज़ी से बढ़ रहा है, तो होता क्या है कि ये धीरे धीरे इस पे दबाव बनाता है और ये मुड़ने लगता है। और फिर जब मुड़ जाता है तो फिर क्या होता है, दोनों में बराबर ऑक्सी ऑक्सीन की मात्रा बराबर दोनों साइड में, स्टेम के इधर और स्टेम के इधर बराबर मात्रा हो जाती है और फिर सनलाइट की ओर फिर ये बराबर गति से करते हैं। तो जब भी ऐसे चेंजेज होते हैं तो ऑक्सीन है किसी एक साइड चला जाता है और दूसरे साइड को छाया वाले को बढ़ाता है, उधर तेज़ी से डिवाइड करेगा रोशनी वाले की तरफ से। यही वजह है कि वो बेंड होने में मदद करता है। यानी ट्रॉपिज्म में कार्य कैसे होता है तो ऑक्सीन के कारण होता है। ऑक्सीन ही जो है वो स्टेम के में दो भाग में डिवाइड होकर के और छाया वाले को बढ़ाता है, जिसके कारण वो बेंड होता है और स्टेम जो है लाइट की ओर मुड़ता है। तो ऑक्सीन क्या है? ग्रोथ हार्मोन है। ऑक्सीन को क्या कहते हैं? ग्रोथ हार्मोन कहते हैं। अब अगले हार्मोन को देखते हैं। दूसरा हार्मोन क्या है? जिबेरेलिन्स। जिबेरेलिन्स को भी ग्रोथ हार्मोन कहते हैं ऑक्सीन की तरह। इस वर्ग का मुख्य हार्मोन जिबरेलिक एसिड है, जो जटिल कार्बनिक यौगिक है।
कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन द्वारा ये पौधे के स्तंभ की लंबाई में वृद्धि करते हैं। इनके उपयोग से वृहत आकार के फलों एवं फूलों का उत्पादन किया जाता है। बीज रहित फलों के उत्पादन में ये ऑक्सीन की तरह सहायक होते हैं। तो जिबरेलिन्स और ऑक्सीन दोनों को ग्रोथ हार्मोन कहा जाता है और ये दोनों कोशिका विभाजन और कोशिका की लंबाई के बढ़ने में सहायक होते हैं। साथ साथ क्या है, जो बीज रहित पौधे जिसमें बीज नहीं होते हैं उनके उत्पादन में ये सहायक होते हैं। यानी ये अगर सही मात्रा में रहेगा तो उनके जो फलों के साइज हैं वो बड़े होंगे। फ्रूट्स बड़े होंगे तो क्या होगा, फ्रूट ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे, उनका साइज बड़ा होगा। यानी जो फलों के साइज हम लोग देखते हैं बाज़ार में आए दिन कि जो हाइब्रिड वैरायटी है उनके फलों के साइज बड़े हैं, तो किनके कारण हो रहा है, इसी जिबरेलिन्स और ऑक्सीन के कारण। बच्चों चलते हैं अब तीसरे फाइटोहार्मोन की ओर बढ़ते हैं। बच्चों तीसरा क्या है, साइटोकाइनिन। ये एक ऐसे रासायनिक कार्बनिक पदार्थ हैं जो बीजों के भ्रूण पोष, इंडोस्पर्म एवं पौधों की जड़ों में संश्लेषित होते हैं। ये कहाँ साइटोकाइनिन पाया जाता है, ये याद रखना बहुत आवश्यक है कि इंडोस्पर्म और पौधों की जड़ों में इसका निर्माण होता है। बीजों के भ्रूण कोष, यानी बीज में जो देखते हैं ना आप, जैसे मटर है, चना है, तो ये जो दो दल उसके दिखते हैं उसी को कहते हैं इंडोस्पर्म। तो ये दोनों जगह होते हैं, भ्रूणपोष और जड़ों में। ये कोशिका द्रव्य के विभाजन में मुख्य भूमिका अदा करते हैं। देख रहे हैं ना जिबरेलिन्स और ऑक्सीन से कैसे ये अंतर है, वहाँ कोशिका का विभाजन में और उसके वृद्धि में ये मदद करता है। ये क्या है, कोशिका द्रव्य जो पाया जाता है तो द्रव्य के विभाजन में ये ज़्यादा मदद करता है। ये जीर्णता को रोकता है, यानी जीर्णता मतलब क्या हो गया कि ये पुराना होने से, यानी पौधे को पत्ती को पीला होने से रोकता है। यानी फल जब इसके कारण जब तक ये रहेगा फल हरा रहेगा। एवं पर्णहरित क्लोरोफिल को काफ़ी समय तक नष्ट होने नहीं देता है। यानी ये क्या करता है, पौधे को यंग फिट कह सकते हो रखने में ये मदद करता है ताकि पौधे सही तरीके से कार्य करें। तो ये कोशिका द्रव्य के विभाजन में सहायक है, पौधे को पुराना होने से रोकता है, काफ़ी समय तक क्लोरोफिल को पौधों में बनाए रखता है, उसे नष्ट नहीं होने देता है। तो इससे फ़ायदा क्या है कि इससे पत्तियां काफ़ी समय तक हरी रहती हैं, पीली नहीं होती हैं और गिरती नहीं हैं।
एक तरह से कहा जाए तो ऑक्सिन, जिबरेलिन्स, साइटोकाइनिन ये तीनों पौधे के वृद्धि में सहायक हैं, अलग-अलग भूमिका करते हैं, पर क्या है, ये सहायक वृद्धि करने में सहायक होते हैं। अब आगे देखते हैं एब्सिसिक एसिड, इसको शॉर्ट फॉर्म में एबीए भी कहते हैं, कभी-कभी एबीए का फुल फॉर्म लिखना भी आता है। यह क्या है? यह एक वृद्धि रोधक कार्बनिक यौगिक है। बच्चों अभी हम लोगों ने किसको देखा था? साइटोकाइनिन को देखा था कि यह बूढ़ा होने से रोकता है, पत्तियों को पीला होने से रोकता है, और ये क्या है? ये वृद्धि को रोकता है, जो ऑक्सिन एवं जिबरेलिन्स के प्रभाव को उलट देता है। यानी ऑक्सिन और जिबरेलिन्स दोनों को अभी हम लोगों ने देखा था, ये ग्रोथ हार्मोन है, तो ये जस्ट उन दो, इन दोनों के अपोजिट काम करता है यह एब्सिसिक एसिड। यह ऐसा रासायनिक यौगिक है जिसे किसी भी पौधे पर छिड़कने पर शीघ्र ही पत्तियों का विलगन एब्सिशन हो जाता है, यानी झड़ जाता है। यानी अगर इसका एब्सिसिक एसिड का पौधों पर छिड़काव किया जाए तो पौधे मुरझा जाएंगे। यह पत्तियों के मुरझाने एवं विलगन में सहायता करता है। यह कलियों की वृद्धि और बीजों के अंकुरण को रोकता है। यह कोशिका विभाजन एवं कोशिका दीर्घन दोनों को अवरुद्ध करता है। बच्चों तब तो आप कहेंगे कि ये तो विलेन है जो कार्य को प्रभावित कर रहा है। नहीं, अब वृद्धि को रोकना भी तो जरूरी है। जैसे बीजों में आप देखिए, अगर बीजों में को बहुत दिन तक हम लोग सुरक्षित रखते हैं तो अगर ये वहाँ ये abscisic acid major role play करता है कि ये उसको जिंदा रखने में, उसके अंदर जो नन्हा छोटा सा पौधा छुपा हुआ है बीज के अंदर, उसको सुरक्षित करता है और रोके रहता है, इसलिए उसमें अंकुरन नहीं होता है। जब आप बीजों को डालते हैं मिट्टी में और तीन उसके सुटेबल कंडीशन मिलते हैं, तब यहाँ से फिर ऑक्सिन और जिबरेलिन्स सक्रिय होता है। यानी जहाँ जिबरेलिन और ऑक्सिन सक्रिय नहीं रहता तब यही एब्सिसिक एसिड काम करता है। और पत्तियाँ हम लोगों ने उत्सर्जन में अभी पढ़ा ना कि जब उसमें ऐसे वेस्ट मटेरियल भर जाते हैं तो पत्तियों का कुछ दिन में उससे पत, हटना ज़रूरी रहता है, छालों का हटना, पत्तियों का हटना। तो वहाँ ये एब्सिसिक एसिड रोल प्ले करता है कि अब तुम पुराने हो गए हो, तुम्हारी कार्य करने की क्षमता नहीं है, अब तुमको पेड़ों से अलग होना होगा। तो वहाँ एब्सिसिक एसिड काम करता है। इसीलिए यह पत्तियों के विलगाव में, बर्ड्स के वृद्धि और बीजों के अंकुरण। अब बर्ड्स में जब तक उसके सारे पार्ट्स नहीं अंदर बर्ड्स के अंदर बन जाएंगे तो तब तक वो रोके रहता है कि जब तक बर्ड के अंदर क्या रहते हैं, फूल खिलते हैं, तो जब तक सारे पार्ट्स नहीं बन जाएंगे तब तक वो बर्ड कंडीशन में ही रहता है। और बर्ड कंडीशन में रखने के लिए कौन जिम्मेवार है? यही एब्सिसिक एसिड है। तो यह एंटी ग्रोथ हार्मोन हो गया। दो जिबरेलिन और साइटोकाइनिन, जिबरेलिन और ऑक्सिन को जहां आपने पढ़ा कि ग्रोथ हार्मोन है, तो ये उसके विरुद्ध कार्य करता है, जिसके कारण पत्तियों में विलगाव होता है। तो एक नंबर के क्वेश्चन में आ सकता है कि पत्तियों में पौधों से अलग करने के लिए कौन से हार्मोन रिस्पॉन्सिबल हैं, gibberellin, cytokinin, auxin, abscisic acid. तो सही आंसर क्या होगा? Abscisic acid. तो हर एक पैराग्राफ हर एक को पढ़िए और उसमें ये भी देखिए कि कौन कितने हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे या एमसीक्यू तैयार कर सकते हैं, तो इससे आपका तैयार होता जाएगा। चलिए अगले हार्मोन को देखते हैं। इथिलीन, यह गैस के रूप में पाया जाने वाला हार्मोन है। बच्चों यहाँ ध्यान देने योग्य है। पांचवा कौन सा हार्मोन है? इथिलीन। और यह किस रूप में है? गैस के रूप में है। बाकी चार हार्मोन क्या थे? लिक्विड फॉर्म में थे, रसायन के रूप में थे। तो यह गैस के रूप में पाया जाने वाला हार्मोन है। पौधों में सिर्फ यही गैस के रूप में पाया जाने वाला हार्मोन है। यह खासकर वैसे उच्च वर्ग के पौधों में पाया जाता है जो प्रतिकूल परिस्थितियों में रहते हैं, यानी एडवर्स कंडीशन में जो पौधे रहते हैं, अपने आप को जिंदा रखते हैं, वहाँ ये इथिलीन पाया जाता है। यह फूलों, फलों, बीजों, पत्तियों तथा जड़ों में उत्पादित होता है। ये कहाँ कहाँ उत्पादित होता है? फूलों में, फलों में, बीजों में, पत्तियों में तथा जड़ों में। यह स्टेम में नहीं पाया जाता है, ये ध्यान देने योग्य है। तथा यह स्टेम में कहाँ पाया जाता है? पौधे के तने के अग्रभाग में बनता है। और अग्रभाग में क्यों रहता है? ताकि वहाँ से यह विस्तृत होकर फलों को पकाने में सहायता करता है। जब फल बड़े हो जाते हैं और ये पकने लायक, कहते हैं ना हम लोग कि ये कच्चा फल है, नहीं ये पक गया है। अमरूद में जैसे वैसे ही फलों को देख देख के हम लोग तोड़ते हैं। अतः इसे फल पकाने वाला हार्मोन, राइपनिंग हार्मोन भी कहा जाता है। यानी यहाँ आप देखिए पकाने में कौन कौन मदद करते हैं, एब्सिसिक एसिड और ये इथिलीन।
एक टाइम के बाद एब्सिसिक एसिड क्या करता है, फल अब बड़ा हो गया, अब वो नहीं बढ़ सकता है तो उसके ग्रोथ को वहीं रखता है। उसके बाद इथिलीन कार्य करता है और उसे पकाने का काम करता है। इथिलीन को इसीलिए कृत्रिम रूप से भी फलों को पकाने में इस्तेमाल किया जाता है। आ, हम लोग आए दिन सुनते हैं कि ये गैस से पका हुआ फल है, आम गैस से पका के आया है, आ, केला ज़्यादातर जो हमारे बाज़ारों में बिकते हैं वो गैस से पकाए, ना, यानी नेचुरली पेड़ में ये पके हुए नहीं आते हैं। तो वहाँ पकाने का कार्य कौन करता है? तो ऐसे ही किसी बर्तन में रखा जाता है और वहाँ इथिलीन को उस बर्तन में छोड़ा जाता है और उसे ढक दिया जाता है और इथिलीन के कारण वो फल पक जाते हैं और फिर बाज़ार में आते हैं। तो इथिलीन पौधों में पकाना, फलों को पकाने का काम करता है और इसीलिए इसका इस्तेमाल कृत्रिम रूप से भी होता है क्योंकि ये गैस रूप में रहता है। तो बच्चों, इस तरीके से आप लोगों ने पांच हार्मोन को जाना, उनके विभिन्न कार्यों को जाना। तो ग्रोथ हार्मोन कौन-कौन से? ऑक्सिन, जिबरेलिन्स, साइटोकाइनिन भी, ये तीनों उसी के अंतर्गत आएंगे। दो हैं ग्रोथ हार्मोन नहीं है, ये ग्रोथ को रोकते हैं, जिसमें मेजर रोल प्ले करता है एब्सिसिक एसिड। और बीजों, फलों को, फूलों को पकाने का कार्य कौन करता है? आपको करता है इथिलीन। यानी जब तक फूल मैच्योर नहीं होंगे तो उससे क्या होगा? परागण की क्रिया नहीं, परागण की क्रिया नहीं होगी तो फल का निर्माण नहीं होगा, बीज का निर्माण नहीं होगा। तो इस तरीके से ये पांचों हार्मोन मिलकर के पौधों की वृद्धि में सहायक हैं, फलों फूलों के निर्माण में भी हेल्प करते हैं। बच्चों, ये तो आप लोगों ने अभी तक पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय की विभिन्न विधियों को देखा कि कैसे पौधों में ग्रोथ को कंट्रोल किया जाता है। उसमें नास्टिक मूवमेंट का भी एक मेजर रोल है, ट्रॉपिज्म का भी एक रोल है, और इस ट्रॉपिज्म में कैसे सहायक होते हैं और फलों फूलों के निर्माण में सहायक होते हैं, विभिन्न हार्मोन्स को देखा। बच्चों, अब चलते हैं जंतुओं में ये नियंत्रण एवं समन्वय कैसे होता है। पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय को तो देख लिया, अब जंतुओं में चलते हैं। तो जंतुओं में नियंत्रण और समन्वय, जंतुओं में विभिन्न प्रकार के शारीरिक क्रियाओं के बीच समन्वय तथा नियंत्रण निम्नांकित दो प्रकार से होते हैं।
जंतुओं में नियंत्रण कितने प्रकार से होते हैं? दो प्रकार से। पहला क्या है? तंत्रिकीय नियंत्रण और समन्वय, नर्वस कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। यह तंत्रिकाओं के द्वारा होता है। उच्च श्रेणी के जंतुओं में ऐसी तंत्रिकाएं मिलकर एक तंत्र का निर्माण करती हैं जिसे तंत्रिका तंत्र कहते हैं। पहला क्या है? जंतुओं में पहला कंट्रोल क्या है? तंत्रिकीय तंत्र के द्वारा। तो पूरा एक सिस्टम है जिसे कि तंत्रिका तंत्र कहते हैं, जंतुओं में उसके द्वारा नियंत्रण और समन्वय होता है। दूसरा क्या है? रासायनिक नियंत्रण एवं समन्वय, केमिकल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। दूसरा है रासायनिक कंट्रोल, शारीरिक क्रियाओं के नियंत्रण और समन्वय में प्रयुक्त रसायन हार्मोन्स कहलाते हैं। रसायन के बारे में, हार्मोन्स के बारे में चर्चा बच्चों हम लोग पादप नियंत्रण में भी समन्वय में देखे थे, तो यहाँ भी वैसे ही एक रसायन है जिसे कि हार्मोन्स कहलाते हैं। यहाँ क्या है कि एक विशिष्ट ग्रंथि के द्वारा स्रावित होते हैं, जिसको जो अंतःस्रावी ग्रंथियों इंडोक्राइन ग्लैंड द्वारा स्रावित होते हैं। ये तंत्र अंतःस्रावी ग्रंथ या तंत्र कहलाते हैं, इंडोक्राइन सिस्टम कहलाते हैं। इस संदर्भ में पौधे और जंतुओं में थोड़ी भिन्नता है। आप लोगों ने देखा ना कि पौधों में पौधों में हार्मोन को स्रावित करने के लिए ऐसे कोई इंडोक्राइन ग्लैंड नहीं थे, पूरे बॉडी में वो स्रावित होते थे। पर जंतुओं में क्या है, एक खास तरह का ग्लैंड है जो इसे स्रावित करता है। और आगे देखते हैं, पौधों में नियंत्रण एवं समन्वय केवल रासायनिक होता है, तंत्रिकीय नहीं। बच्चों यहाँ हम लोग हार्मोन्स को, क्योंकि जंतुओं में हार्मोन एक ग्रंथि के द्वारा स्रावित होता है जिसको कि इंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं, तो बच्चों समझते हैं इंडोक्राइन ग्लैंड को। हार्मोन को तो आप लोगों ने समझ लिया है। इंडोक्राइन ग्लैंड क्या है कि ये डक्टलेस ग्लैंड है, यानी इसमें पाइप, डक्ट किसको कहते हैं? वैसे ग्लैंड जिसमें पाइप जैसी संरचना होती है, जैसे ये बॉटल ही है तो इसमें पानी क्यों भरा है? क्योंकि अंदर से ये खाली है। तो पाइप जैसी जब संरचना होती है तो उस तरह के ग्रंथि को कहते हैं बहिस्रावी ग्रंथि। जैसे कि हमारा स्टोमिक है, इंटेस्टाइन, इंटेस्टाइन क्या है? पूरी पाइप जैसी संरचना और अंदर में खाली है, स्टोमिक पाउच लाइक स्ट्रक्चर है, इस तरह का है, तो बीच में खाली है जहाँ एंजाइम स्रावित होते हैं। तो ऐसी ग्रंथि को बहिस्रावी ग्रंथि कहते हैं।
और वैसी ग्रंथि जिसमें पाउच जैसी संरचना नहीं होती है, सिर्फ मांस के लोथड़े जैसी संरचना होती है, उसे अंतःस्रावी ग्रंथि कहते हैं। बच्चों, अंतःस्रावी ग्रंथि और बहिःस्रावी ग्रंथि में कभी-कभी अंतर आते हैं। तो एक अंतर तो अभी मैंने बताया कि अंतःस्रावी ग्रंथि में क्या होगा, ग्लैंड जैसी, डक्ट जैसी संरचना नहीं होगी, जबकि बहिःस्रावी ग्रंथि में डक्ट जैसी संरचना होगी। अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा हार्मोन का सिक्रीशन होता है, जबकि बहिःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा किसका सिक्रीशन होता है, एंजाइम का सिक्रीशन होता है। और क्या अंतर हो सकते हैं, सोचिए आप। चलिए एक अंतर मैं और बता देती हूँ आप लोगों को। अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा जो हार्मोन का सिक्रीशन होता है, ये हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियां सीधे ब्लड में, खून में स्रावित करती हैं, क्योंकि इनमें तो पाउच जैसी संरचना है नहीं तो वहीं स्रावित करती हैं। तो ये अंतःस्रावी ग्रंथियां अपना सिक्रीशन कहाँ सीधे डालती हैं, तो खून में सीधे डालती हैं। जबकि बहिर्ग्रंथि, बहिःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा जो एंजाइम का सिक्रीशन होता है वह वहीं उसी पाउच में सिक्रीट वो करते हैं, क्योंकि उनके पास वो खाली जगह रहता है, वहीं सिक्रीट करते हैं। तो ये अंतर है। यहाँ बच्चों थोड़ा सा मैं आगे बढ़ने से पहले एक और बात बताना चाहूँगी। हार्मोन और एंजाइम में भी आप अंतर समझिए, तब ये हार्मोन आगे कैसे कार्य करते हैं आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो हार्मोन तो पहला अंतर हो गया कि अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा सिक्रीट होता है, जबकि एंजाइम बहिःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा सिक्रीट होता है। दूसरा अंतर क्या हो गया, हार्मोन सिक्रीट होकर के कहाँ जाता है, खून में जाता है, जबकि एंजाइम उसी ग्लैंड में वहीं मौजूद रहता है। तीसरा अंतर हार्मोन में क्या है कि हार्मोन की एक निश्चित मात्रा का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसका कम या ज़्यादा सिक्रीट होना मनुष्यों में कई तरह की परेशानियां या बीमारियों को उत्पन्न कर सकता है। पर एंजाइम के लिए बहुत ज़्यादा बहुत कम प्रभावित करता है, पर हार्मोन की तरह ये उतना हानिकारक नहीं है। एक और अंतर है हार्मोन और एंजाइम में कि हार्मोन सिक्रीट कहीं और कर होता है और कार्य कहीं और करता है, जबकि एंजाइम है कि जहाँ सिक्रीट होता है वहीं कार्यों को पूरा करता है।
तो बच्चों, मैं समझती हूँ कि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों में आपने अंतर को समझा, हार्मोन और एंजाइम में अंतर को समझा। अब मैं समझती हूँ कि जब आगे इनके बारे में और विस्तृत जानकारी दूंगी तो आप बेहतर तरीके से समझेंगे। तो जंतुओं में नियंत्रण एवं समन्वय तंत्रिका के द्वारा कैसे होता है और हार्मोन के द्वारा कैसे होता है, ये हम लोग अगली कक्षा में समझेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।